हेलो यूटूब परिवार नमस्कार प्राम कैसे हैं आप लोग मैं विल्कुल अच्छी हूँ राशा करती हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे तो दोस्तों मैं एक नया टिप्स लेकर आए हूँ फेस के लिए जिससे फेस क्लीन दीखेगा माले जिस पार्टी वगेरा में आपको जाना है आचानक जाना हुआ तो आप अपना चेरा कैसे क्लीन करेंगे कैसे ब्राइट करेंगे तो एक टिप्स हमारे तरफ से देख लीजिए यदि अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा अभी मैं बता रहे हूँ कि कैसे चेरे को आप क्लीन करिएगा कैसे चेरे को ब्राइट बना करके तो पार्टी में जाईएगा वह आधे घंटे के अंदर आप कर सकते हैं या दस पंदर भीस मिनट भी आप अपने चेरे पर लगा के लिप छोड़के तुरंत पाने से बस कर लीजिए और फिर आसे की इसमें एक चम्undo वेंचन ढाल देते हैं है है और इसमें हल्दी पावडर में इसमें से थोड़ासा हल्दी प्लादर ऑर कर्ड दर्ली है में करते है कि इसमें डाल लेते हैं तोड़ासा नहीं और इसको ऐसे पेश्ट बनाते हैं आप ऐसे पेश्ट बना करके जैसे कि कभी-कभी होता है कि माली जी वाई देब पाटी में जाना है पालर नहीं चाप आई तो इसको अपने फेश्ट पे लगा करके और साधी पाटी अटेंड कर सकती हैं और बिल्कुल चेहरा क्लीन हो हुआ और कोई भी देखेगा तो यह नहीं कहेगा कि आप आलर से नहीं आ रही है और बिल्कुल आपका चेहरा सोफ्ट हो जाएगा यह आपके फेश्ट को नुक्षान भी नहीं पहुचाता है और बहुत ही फादे मन्द भी है चेहरी के लिए तो देखिए इसमें मैं दाग लगाना है और कैसे इसको लगा करके कितने मिनिट छोड़ना है बस अब देखते रहे हुआ है दोस्तों मेरा नाव इंदु यादव है और मैं बनारस से विलम करती हूं और यदि मेरा टिप्स अच्छा लगे आप लोगों को अच्छा मेरा यह प्रोड़क्ट लगे कि नही किये हैं तो आप लोग सस्क्राइब कर लीजिए और जड़ा शेयर करिए और हाँ अबेल आइकन बटन दवाना नहीं भूले हमारे तरफ से हमारे युट्यूब करेवर को परणाम बड़ो को छोटो को शूब शाषी बात देख रहाः लाएक कमेंट करें और ज़रूर बताये हैं कि मेरा ढीक कैसा लगा कि यह मेरा तरीका कैसा लगा कि यह तुरल फ्रेशर का काम करता है लगा करके मैं बता रहें रोज तो यदि मेरी वीडियो अच्छी लगे और इस चेरे को यह चीज फायदा करें आपको लगे कि नहीं गौत सही है तो देखिए मैं तो इसे अपना चुकी हूं मैं तो यह तरीका अपना चुकी हूं देखिए कितना सब हो जाता है एक उल्यट के अंदर चेरा कितना सब हो जाएगा दोस्तों आप सुच भी नहीं सकते हैं कि यह हूं जगे सामले को या पैसी सबके करता है सब के ऐधर करता सबसेक्स digo गिरातव करता हैP जाह स्ब्राइं है अइस चैज चाह सब्लूब दातर है जब लोग इस टप्स को अपना सकते हैं यह जोपना आद से लें करके सलीप लगाना है इसको दस मिनट तक ऐसे मसाज करके और जब मसाज कर लेंगे दस मिनट फिर उसको बाद आप ऐसे इसको छोड़ेंगे यदि बहुत जादा जल्दी है तो दस बीस मिनट के अंदर आपका चेहरा भी प्लीन हो जाएगा और पता नहीं चलेगा कि आप बालर से नहीं आ रहे हैं आप फ्रेशयर नहीं कराई है अश्य कुछ नहीं होगा बिल्कुल आपका चेहरा चमकता हुगा दिखेगा एक बार आप अपनी चेहरे पर इस्तेमाल करके देखिए और फिर मुझे कमेंट में बताए कि यह मैं सही कह रहे हूं या गलत कह रहे हूं है कि यह तो नुख्सन नहीं पहुचाता है रही इसदी इस चेहरे की च 궁agos बणा देता है ग proud दोस्तों मेरा चैनल है हिंदु याद ब्लॉक्स के नाम से तो प्रिपया हमारे चनल पर जाए और बने रहें और आप लोग के सपोर्ट के विन्या में कुछ भी नहीं कर पाऊंगी और नहीं आप लोगों के सामने आप आप आउंगी तो प्रिपया सपोर्ट करिए और देखत रही है हमारे वीडियो और अच्छा लगी तो कमेंट बाक्स में रिपया जरूर बताएं कि यह मेरा टिप्स कैसा लगा यह मेरा तरीक्या कैसा है कि देखते रहें दोस्तों और यह नुक्स जरूर अपनाएएगा यह तरीका जो है जरूर अभ्यास करिएगा लगा करके कि हां कैसा है कि देखिए इस तरह से मैं दस मिनट तक मसाज कर दी कि दस मिनट तक मसाज करने के बाद कि इसको आप 15 मिनट ऐसे ही छोड़ें 15 मिनट बाद इसको आप किसी साफ कपड़े को भीगो करके और उसको उतारिए साफ करिए और देखिए चेरा आपका विल्कुल अभी देखिए जस्ट मैं इसलिए आप लोगों को बताये हूं कि जस्ट आपको यह तुरन अब आपको मैं दे रहे हूं देखिएगा कि कितना मेरा चेरा कैसे था और कैसे हो गया कितना प्लीन हो गया इससे चेरा विल्कुल टाइट और चंकीला हो जाता है अब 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 आप अब बताती हूं उतार करके देखिए मैं तो ज्यादा समय तक इसको चेरे प्यावी नहीं रख रहे हूं बट आप रखिएगा 15-20 मिनट तक और 10 मिनट तक आप इससे मसाज करिए और उसके बाद 15-20 मिनट छो दीजिए और फिर एक बार सुन लेजिए एक चम्मच दही एक चम्मच बेशन और थोड़ा सा आधी चम्मच उसमें हल्दी विकोटर्मिक हल्दी बार्डर ले लीजिए और उसमें आप पेस्ट बनाईए और पेस्ट बना करके चेरे पर अच्छे से मसाज करिए 10 मिनट और फिर उसके बाद 10-15 मिनट तो कैसे ही छोड़ दीजिए फिर उसको वास कर लीजिए देखिए मैं आवीज को वास करते हुँ किसी साफ कपड़े से चेरे खुवास करना है देखिए इस साइड से मैं उतार दी चेरे से देखिए कितना यह उतारते ही ब्राइट हो गया चंदेला देखिए आपके चेरे को फादा भी करेगा इस तरह से इसको बटाइए चेरे से देखिए आभी तुराल तीस करें हैं सामने देख लीजिए कि मेरे चेरे मेरा चेरा कैसा था आभी लगाई तो कैसा हो गया मेरा चेरा कितना चमकने लगा इसको अच्छे से वास कर लेना है मेरे दोस्तों मेरे और अपमेरे चैनल पर बने रहे हैं और आईए हमारे चैनल पर आओ देखिए कि मेरा कैर लिनुक्स टूट टीप्स कैसा लगा यह तरीका मेरा पैसा है फ्रेशियर का चेरा चमकीला हो जाएगा यह तरीका कैसा लगा दोस्तों देखिए बिल्कुल चेरा एकडम सब्क हो गया इस तरह से देखिए मेरा चेरा किता साफ्ट हो गया तो दोस्तों एक हेर बंड लगा करके तब आप लोग करिए ना क्योंकि मेरे पास इस समय हेर बंड आया नहीं आप लोग लगा लीजिया और फिर उसके बाद चेरे पे अपने लेप लगाईये बेशन, हल्दी और दही तीनों एक कटोरी में पेस्ट बना लीजिये जैसे कि मैं बना करके आप लोग को अभी दिखाई हूं और चेरे पे लगाईये 10 मिन तक मसाज करिए फिर उसके बाद 20 मिन तक चेरे पे छोड़िये और फिर उतार दीजिये देखिए कितना चेरा बराइट हो गया अब प्रजेंट में तो मैं ज्यादा नहीं दो तीन मिन तक लगा करके छोड़ी थी बट आप 20 मिन तक लगाईये देखिए चेरा बिल्कुल चम चमाता हुबा दिखेगा आपक आप कमेंट बाकस में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना न भूले हमारे चैनल को सस्क्राइब करें यिक करें और बिल ड लगया प्रसाव को अको ब mister पास जाला है और जस्तों मेरी वीडियो काइसे लेंगी तो आप इस टिप्स को अपना करके जरूर बताईएगा कि हाँ ये वीडियो अच्छी लगी नहीं लगी बाय पुर्णा